अब आपके सामने एक नया केस पोस्ट करूंगा यह केस एक 28-29 एक फीमिल का है और उसको पिछले चार-पान दिन से उसको फीवर आ रहा है फीवर विद चिल्स है और यूरीन में बर्निंग है इचिंग है और उसके साथ उसको फीवर के साथ चिल्स है और उसके फादर ने मुझे कॉल किया लेट नाइट की सर ऐसा ऐसा अचली उसका फैमिली मेरा पूरा पेशन्ट है और उसकी डॉक्तर को हुआ तो उन्होंने किसी अलोपेथी डॉक्तर को दिखाया तो उनके पास से वह एक हपते से दवाले बट फीवर वस नॉट गेटिंग लगेगा आप मेडिसीन लेते रहें बट फीवर वस नॉट गेटिंग डॉन आफ्टर टेकिंग मेडिसीन फीवर उतर नहीं रहा है पेशन को चिल्स लग रहा है तो मैंने बोला ठीक है आप मॉर्णिंग में लेकर आ जाईए मैं देख लेता हूं मॉर्णिंग में मतलब मदर के साथ आई उसकी लड़की एंड उसने एक ब्लैंकेट ओड के पतला ब्लैंकेट लेके आई एंड बाल जो उनका बाल था मतलब शी वस नॉट कॉंब मतलब ऐसा लगा कि सुबह उठा और मतलब आ गई है और सिट मतलब एदम सिट पोलाइटली मतलब सिंपल मतलब कोई चेहरे पे स्माइल नहीं चेहरा वास वेरी डल उसका फेस एकदम डल था और नो स्माइल आखे एकदम ऐसा लगता है कि अभी नीज से उठी है उसको लेके आया और बैठी तो मैंने मदर को बुला कि आप बैठी बार मैं इससे बात करता हूं एंड मुझे बहुत धंडी लग रही है और वो डॉक्टर की दवा एलोपेथी में पांचे दिन से खा रही हूं बट मुझसे कुछ भी अराम नहीं हो रहा है सर मतलब उसका टोन जिस एंगल में उसने बोला है मैं वो टोन आपको बताता हूं मतलब आइट्राइट तो मतलब कि उ रात को आप लिक्लिनिक में नहीं थे तो बोले आप गोली खिला दो और डोलो या बुखार का कोई दवा खिला दो तो मैंने वह भी लिया सर मगर उससे भी अराम नहीं हुआ मैं रात भर मुझे बहुत बुखार था और मेरे भाई ने फिर एक बहुत गड़ गोली लाके द सर मैं मैंने वो गोली खाई रात भर मुझे बहुत पसीना हुआ और फिर सुबह ऐसा लगा कि मैं ठीक हो गई मगर फिर से वो खार चड़ गया और वापस से वही तकलीफ हो गई मुझे वीकनेस आ गया है खाना खाने की इच्छा नहीं हो रही है और उल्टी जैसा लगता है खाना देखते ही मुझे उल्टी लगता है तो मुझे बहुत धंडी लगती है मेरे को वीकनेस बहुत आ गया है तो मैं वो डॉक्टर साब को पूछी कि सर कितना दिन लगेगा मुझे ठीक होने के लिए तो उन्होंने बोला कि आपका infection बहुत जादा है आप दवा लेते रहो जब तक ठीक नहीं होता है तो मैंने उनको पूछा कि कितना दिन लगेगा सर, उन्होंने बताया कि 6 मैना लेना पड़ेगा, तो मैंने बोला ठीक है, मैं लेती हूं बर्ट मुझे अराम तो आना चाहिए, आराम आये तो मैं 6 मैना ले भी लू, मगर मुझे कुछ भी अराम नहीं है सर, मुझे वीकनेज सब्सक्राइब आपके अंदर क्या चेंज हुआ है, नॉर्मली और फीवर में, बुले चेंज सर मुझे बहुत वीकने सा आ गया है, मतलब मैं कुछ नहीं कर पाती हूँ, मतलब मैं उठी नहीं पाती हूँ, बस दवा खाती हूँ, सो जाती हूँ, खाना भी नहीं खाती हूँ, पानी पीती र भौम लगता है सब कुछ न कुछ जब ठंडी लगतीती तो कोई मुझे पकड़ के बैठता है सरव मुझे सभी нрав souvent सब मुझे सब वह कंडिशन है अभी भी मेरी हालत वैसी है मिर को अभी भी फीर रहे मेरा को अभी भूब थंडी लग रहे हैं स्व इस तरह से वह बोले जा रही है तो मैं ल Um पिर ऐसा है कि फिर वो चिलाते भी हैं कि दवा नहीं खा रहे हैं खाना नहीं खा रहे हैं यह नहीं कर रहे हैं तो खाना नहीं खाएगी तो कैसे चलेगा पपा तो और उनका अलग ही चालो रहता है वो और जोर से चिलाते हैं कि बाहर का नहीं खाना था यह नहीं खाना था त कि मैं उनसे कुछ बोलू तो मैं कुछ भी नहीं बोलती, मैं सुन लेती हूँ और रात को मुझे बहुत धंडी लगती है, तो मम्मी मेरे पास मुझे पकड़ के सो जाती है तो मुझे लगता है कि मेरी वज़े से उनको तकलिफ हो जाएगी तो मैं पास सेकेंड के बाद उनसे थोड़ा जाके दूसरे बिस्तर पे सो जाती हूँ कई मेरा इंफेक्शन उनको हो जाएगा, उनको फीवर आ जाएगा तो मैं थोड़ा उनसे दूर चली जाती हूँ और रात को मुझे यूरिन के लिए जाना रहता है तो मैं मतलब मुझे पास ताकत नहीं रहती है कि मैं उटू और खुद से चली जाओ मगर अब सब सोय रहते हैं, दिन भर सब मेरे पीछे पढ़े हैं इतने दिन से तो मैं कोशिश करते हूँ कि मैं खुदी धीर धीर चली जाती हूँ से और यह सब साहँ हूद रही है, और इस सब मेरे कन्डिशन के साथ हो रही है तो इसको लेके आप जल रहा नहीं का दिमाग में यह हम लोग स infection हूं यह दिमाग में बहुता है, जान फिर चला कि नई फीर ऊच्शा नहींeras़ हो यह करता है वो सब में याद करने की कोशिश करती है वो सब जब होच सोचती हूँ तो मेरा फीवर चला जाता है पता नहीं कैसे चला जाता है बट मेरा फीवर एकदम चला जाता है मैं मेरी सब याद करती हूँ अच्छी अच्छी बाते याद करती हूँ कि मैंने मेरे friends के साथ क्या enjoy किया क्या मज़ा किया यह सब जब मैं सोचती हूँ तो एकदम से अच्छे से मुझे ऐसा लगता है कि मैं ठीक हो गई और मैं एकदम मुझे अराम आ गया मुझे कोई दिक्कत नहीं है बट आदे घंटे बाद फिर वही condition हो जाती है तो यह सब मतलब यह सब चल रहा है सर तो अभी आप मुझे ममा को मैं बुला कि ममा मुझे आप मुझे इससे प्लीस मुझे इससे निकालो मैं अभी और इसको मतलब यह नहीं कर सकती मुझे अब इससे जल्दी मतला मुझे इससे ठीक कर दो मुझे अभी ज़स इससे ठीक होना है सो मैंने बोला ठीक है और कुछ तो बोला कि और कुछ नहीं सर बस यही चल रहा है और कुछ नहीं बस यह फीवर है यह वीकनेस जादा है और बस ये सर दर्द निकल जाए फीवर निकल जाए और वीक्नेस निकल जाए क्योंकि डॉक्टर ने तो सब मुझे मना कर दिया है कि दूद वाला चीज नहीं खाना है ये नहीं खाना है जो कि मेरा सबसे फेवरेट चीज था और वो सब उन्होंने बंद कर दिया है मगर उसको बंद करने के बाद भी ऐसा कुछ नहीं हो रहा है कि मैं ठीक लग रहा है मेरी कंडीशन जैसी थी वैसे यह खबते से चल रही है दवा तो मैं खा रही हूँ तो मैंने भला ठीक है मैं दवा देता हूँ सो आप मुझे पताएं नेक्स दे कैसा रहता फीवर का सो इस तरह से यह इसका टोन था मुझे इस केस में यह बताना था कि पेशन किस हिसाब से आपके सामने बात कर रहा है इस इस मोस्ट इंपॉर्टन पार्ट पेशन इतने 102 फीवर में भी वह किसनी पॉलाइटली कितनी अगर आप इस फिल नजर नहीं हटाएंगे तो आपका केस आपका वहीं ओवर हो जाएगा क्योंकि अगर रूब्रिक डालते हो पॉलाइट टू पॉलाइट माइड लेस ठीक है आपका केस खतम हो जाता है पेशन की मेडिसन सामने आ जाती है ठीक है और पेशन ने क्या बु तो यह होदा चेंज डिजार फॉर रूब्रिक एंड सब उसकी केर कर रहे हैं उसको अच्छा लगता है बट उसको डाटते भी ना तो फीवर में उसको अच्छा नहीं लगता लोग उसको डाटते हैं बुरा बोलते हैं उसको तो सेंसिटिव टू रिप्रिमेंट केरफुल अधर मदर को इंफेक्शन ना हो जाए इसलिए रात को किसी को उठाती भी नहीं है खुदी धीरे धीरे कैरफुल के साथ वह दीरे खुदी चली जाती है बात्रूम जाने चाहिए तो कैर कैर फूल ऑफ अधर्स दिन भर मेरे पीछे पड़े हैं और रात को भी मैं उनको इस केस में हाउ जब मुझे अच्छी अच्छी मेमरी याद करती हूँ तो मुझे मेरा फीवर चला जाता है तो यह एक रूBBरिक है ड्वैल ड्वैल और पास्ट हैपी मूउमेंट यह हमारे पास रूबरी के मयरा पास्ट которых कि झाल ने सेनाने निस दो सेजन वन वुड़ वह उसे वह sweet memory वह dwell करती है तो उसको उसमें अराम मिलता है तो यह occupation diversion है मेले occupation मतलब क्या होता है कि काम उसके दिमाख में पुरानी memory का जो work चल रहा है ना कि जो remind कर रही है वो सोच यह सब occupation ही है तो यह occupation diversion उसका divert हो रहा है वहां से उसका वहां से उसका मन divert हो रहा फीवर से और नेगेटिविटी से और उसको वहां उससे अच्छा लगता है क्योंकि वह past happy moment याद कर रहे है तो इस वेरी करसीन दिया करसीन थर्टी करसीन तूहंडरेंट तूहंडरेंट उसके तीन डोज दिया विकॉस एक्टीट फीवर था और वीक्नेस बहुत जादा था तो मैंने 30 ना चूज चूज करके 200 किया विकॉस वाइटल फोस काफी हद तक डिरेंज हो चुगा था एंड उससे बूस्ट करने के लिए मुझे 200 पूटेंसी यूज करना बढ़ा क्योंकि पेशन अलड़ी 7 डे से सफरिंग में है और उसका जो पस सेल है 150 के आसपास है इंफेक्शन बहुत जाद है मैंने उसे 200 के 3 डोज दिये और मॉर्निग में मेरे पास आयी थी इवनिंग तक उसके पास राद तक उसको फीवर नहीं आयार अरहा तक उसको जराभी फीवर में यहकशन मौनिंग में हल्का 99 Move कम था मगर Ph weed 99 था जन से अ एक्गम नर्मल होगा स्थर्ट बाद यह उसे एक सर्दी यानि कोल्ड एन कोराईजा हुआ सर्दी चालो हो गई दो दिन सर्दी रही एकदम ठीफ हो गया सेवन डे मैंने उसका रिपोर्ट किया उसका पस सेल 425 मतलब एकदम नॉर्मल जो 150 पस सेल था एंड जो इंफेक्शन इतना ज्यादा था और RBC जो एकदम उसमे 3 डोस दिया था उसे 15-50 मिनिट्स में उसके बाद उसको जरुवत नहीं पड़ी सो यह हमने क्या देखेंगे पेशन कितनी पॉलाइटली बात कर रहा है केस में आप देखे कितना सिंप्लिसिटी के साथ कितना माइल्ड के साथ और कितना पॉलाइट के साथ उसने कितना अच इस पेक नहीं करते कि कोई पेशन आपसे इस तरह से बात करेगा हर केस हर केस अपने में डिफरेंट है तो आप देखें यह केस में उसके बोलने का तरीका वस्टू पॉलाइट कि मतलब 102 फीवर में चिल से ब्लैंकेट लेके बैठी है मेरे सामने और इतनी पॉलाइटली हर और चीजा को इंदम सिंप्लिसिटी के साथ बताया है माइड़नेस के साथ बटाया है कोई इरिटेशन नहीं कोई एंगर नहीं है कोई फ्रस्टूरेशन नहीं फिस पर सिम्पल तो उससे मैंने पॉलाइटली टूपलाइट मेरे सामने तुरंत वह रूब्रिक मेरे आग के स को डाटते हैं तो एसा की खाना नहीं करता है जो मुझे खाना जाता है जो को नाश्या को यह पोघ्टा है लुज़ाता है और लोग उपर से डाटते हैं तो अच्छा नहीं लगता है या डिजीज कंडिशन में आप लोगों की क्यार करते हों आप उनको उठाना नहीं चाहते हैं उनको डिस्टर्ब नहीं करना चाहते हैं तो यह आपका क्या दिखाता है तो क्या सोचती है कि अच्छी बात है पुरानी नहीं जो फ्रेंज के साथ चिल मारती थी एंज्वाइ करती थी वो सोच के उसे अच्छा लगता है उसका फीवर कम हो जाता है तो ड्वेल पास्ट हैपी मुमेंट और ऑक्कुपेशन डावर्जन एमल सो यह रूब्रिक्स लेने के बाद मैंने उसे कर्सीनोसिन दिया और कर्सीनोसिन के बाद शी वस्टली फाइन उसके रिपोर्ट से एकदम नॉर्मल आ गए सिंपल एंद स्वीट केस कर्सीन न के-द स्वीट के साथ पोलाइट रहती है हार्मोनी डिजायर फैता है ऐग्रेसिँ नहीं होती है लोग डाटते थे तो भी वो कुछ उसका रियक्षन नहीं देती थी ए as करसी नोसीन है तो करसी नोसीन देने के बाद वो पूरा ठीक हो गई सो थैंक्यू सो मच नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे ऐसे ही मज़ेदार रूब्लिक्स और मज़ेदार केस के साथ थैंक्यू सो मच